Good morning everyone, welcome back to the channel. आज है 10 अक्टूबर और आज के करंट अफेयर हम इस वीडियो में करेंगे कवर, और कुछ चीज़ें जो हम रिवाइज़ करने वाले हैं इस वीडियो में ये आपके सामने दिख रही हैं आपको। ठीक है, तो बहुत कुछ कवर करेंगे इस वीडियो में। शुरू करते हैं। सबसे पहले हम अभी तक जितने इंडियन जिन्होंने नोबेल प्राइज़ जीता है उनकी लिस्ट को देख लेते हैं, रिवाइज़ कर लेते हैं। अभिजीत बनर्जी इकोनॉमिक्स के लिए नोबेल प्राइज़ जीते थे 2019 में। Kailash Satyarthi peace Nobel peace prize 2014 में मलाला यूसुफजाई के साथ जीते। वेंकट रमन रामकृष्णन केमिस्ट्री के लिए नोबेल प्राइज़ 2009 में जीते थे। अमर्त्य सेन इकोनॉमिक्स में नोबेल प्राइज़ जीते 1998 में। सुब्रमण्यम चंद्रशेखर फिजिक्स में नोबेल प्राइज़ जीते 1983 में। फिर Mother Teresa Nobel peace prize जीती थी 1979 में। हरगोविंद खुराना को मेडिसिन के लिए नोबेल प्राइज़ मिला 1968 में। सीवी रमन को फिजिक्स के लिए नोबेल प्राइज़ मिला इनकी रमन इफेक्ट की डिस्कवरी के लिए 1930 में। और रविंद्रनाथ टैगोर पहले भारतीय जिन्हें लिटरेचर में नोबेल प्राइज़ मिला था 1930 में मिला था, 1913 में मिला था। ठीक है, अब क्वेश्चंस की बात करते हैं। World post day is celebrated on which date? तो ये दिन 9 अक्टूबर को सेलिब्रेट किया जाता है। थीम इसकी है together for trust, collaborating for a safe and connected future. Universal postal union जो है इसका क्रिएशन हुआ था 9 अक्टूबर के दिन 1874 में, इसीलिए इस दिन को चुना गया ये वर्ल्ड पोस्ट डे सेलिब्रेट करने के लिए। और एक ये फैक्ट आप देख सकते हैं, वैसे एग्जाम में पूछने की संभावना नहीं है ऐसा कोई फैक्ट, पर फिर भी एक बार देख लीजिए। अगर बात करें वर्ल्ड का ओल्डेस्ट फंक्शनिंग पोस्ट ऑफिस कौन सा है जो ओल्डेस्ट है और अभी भी फंक्शनिंग है, तो ये स्कॉटलैंड में है, 1712 एडी से काम कर रहा है ये। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं क्या है। क्वेश्चन है who has won the Nobel prize in economics 2023। Nobel prize के लिए हमने एक सेपरेट वीडियो कर ली है क्योंकि कंप्लीट नोबेल प्राइज़ सारे मिल चुके हैं। ठीक है, तो बहुत सारे फैक्ट्स आपको वहाँ देखने को मिलेंगे, नहीं देखी है तो जाकर देख लीजिएगा, Indopathshala पर वो अवेलेबल है। तो इकोनॉमिक्स में नोबेल प्राइज़ ये मिला है क्लॉडिया गोल्डिन को, यूएस से ये बिलोंग करती हैं। ठीक है, तो ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट होगा। और बेसिकली ना इनकी स्टडी किस बारे में है, तो जो इनकम होती है ना वुमेन और मेन दोनों ही इनकम में इतना डिफरेंस कैसे है, आय असमानता, उसको समझने में इन्होंने इकोनॉमिक्स में काफ़ी हेल्प की है। For having advanced our understanding of women's labour market outcomes. Women's labour market में इतना ज़्यादा कम हमें इनकम देखने को क्यों मिलती है, ठीक है, ये इनकी स्टडीज़ हैं इकोनॉमिक्स में जिसके लिए इनको दिया गया है। लास्ट ईयर का इकोनॉमिक्स में नोबेल प्राइज़ मिला था Ben S Bernanke, Douglas W Diamond और फिलिप डिबविक को। और इकोनॉमिक्स का पहला अवार्ड 1969 में मिला था, हमने उस वीडियो में भी ये चीज़ देखी थी। In which field is the Nobel prize not awarded? कौन से फील्ड में नोबेल प्राइज़ नहीं दिया जाता? तो मैथमेटिक्स में नोबेल प्राइज़ नहीं मिलता है। इसके अलावा peace, literature, physics, chemistry, medicine और इकोनॉमिक्स, इन छः फील्ड में दिया जाता है नोबेल प्राइज़।
ठीक है, यहाँ नोबेल नोबेल अवार्ड्स जो 2023 में मिले हैं सबको एक साथ देख लेते हैं। इकोनॉमिक्स 2023 में अभी हमने देखा क्लॉडिया गोलिन को मिला, लिटरेचर का जॉन फॉस को मिला, नॉर्वे के हैं ये। केमिस्ट्री का मिला Moungi G Bawendi, Louis E Louis E Brus, Alexei I Ekimov. Physics का मिला है पियरे अगोस्टिनी को, फेरेंक क्रॉस और एनी एल ह्यूलियर को। मेडिसिन 2023 कैटलिन कारिको और ड्यू ड्रू वीसमैन को और नोबेल पीस प्राइज़ मिला है नरगिस मोहम्मदी को, ईरान से ये बिलोंग करती हैं। India and which country signed MOU in green hydrogen? तो इंडिया ने सऊदी अरबिया के साथ में ये एमओयू साइन किया है। Electrical interconnections, green clean hydrogen and supply chains, in topics पर दोनों कंट्रीज़ मिलकर काम करेंगी, इसीलिए किया गया। और ग्रीन हाइड्रोजन हम देखें ना तो वैसे भी भारत का लक्ष्य जो है कार्बन एमिशन को कम करना, नेट ज़ीरो प्राप्त करना, ये सारे भारत के लक्ष्य बने हुए हैं ना। 2070 तक हमें नेट ज़ीरो अचीव करना है। 2030 तक का हमारा लक्ष्य है कि 45% कार्बन एमिशन इसको कम करना है। तो इस तरह से भारत के लक्ष्य ऑलरेडी हैं और उन पर काम करने के लिए हमें कोलैबोरेशन करने की ज़रूरत है अदर कंट्रीज़ के साथ में। तो उनमें से एक ये हमें देखने को मिला, सऊदी अरबिया के साथ ही एमओयू साइन हुआ है। अब यहाँ पर कुछ एमओयू और रिवाइज़ कर लेते हैं इंडिया और सऊदी अरबिया के बीच। एनर्जी सेक्टर में कोऑपरेशन के लिए एग्रीमेंट साइन किया गया था। नाबार्ड और यूएनडीपी, यूएनडीपी इंडिया दोनों ने डेटा ड्रिवन एग्रीकल्चरल इनोवेशन के लिए एक दूसरे के साथ में किया कोलैबोरेशन। फिर इंडियन गवर्नमेंट ने मेटा के साथ में एक कोलैबोरेशन किया फॉर एजुकेशन टू एंटरप्रेन्योरशिप। इसमें क्या होगा, पाँच लाख एंटरप्रेन्योर्स को स्किल प्रोवाइड की जाएगी। नीति आयोग और यूएनडीपी के बीच एक कोलैबोरेशन हुआ to accelerate SDGs in India. India और न्यूजीलैंड ने एक एमओयू साइन किया है to enhance cooperation in civil aviation. ठीक है, फिर इंडिया और पनामा इनके बीच में एक एमओयू साइन हुआ है ऑन इलेक्टोरल कोऑपरेशन। और अब आप देख रहे होंगे इलेक्शन का माहौल है देश में और पाँच स्टेट्स के लिए इलेक्शन कमीशन के द्वारा अभी इलेक्शन का शेड्यूल भी जारी कर दिया गया है। कौन से पाँच स्टेट हैं, तो एमपी के लिए किया गया है, फिर राजस्थान, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, मिजोरम, ये पाँच स्टेट हैं। ये मैं काफ़ी अलग चली गई, खैर एमओयू इससे हट के हम इलेक्शन पर पहुंच गए, पर यहाँ पर इलेक्टोरल कोऑपरेशन आया तो मुझे याद आया। और खैर पॉलिटिक्स से इतना अवेयर रहा कीजिए क्योंकि हम सब भी पार्ट हैं उसका, हमें भी इलेक्शन में वोट देना है, है ना, और अहम रोल हमारा ही है, तो थोड़ा सा अपडेट रहा कीजिए इन चीज़ों से। खैर नेक्स्ट आते हैं, इंडिया और सिंगापुर के बीच एमओयू साइन हुआ on cooperation for five years. India और एडीबी ने भी एक एमओयू साइन किया है जिसमें राजस्थान में अर्बन सर्विसेज को इन्हेंस करने के लिए 200 मिलियन डॉलर का लोन एडीबी प्रोवाइड करेगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है operation iron swords. Next question है operation iron swords launched by which country. इसको इसराइल के द्वारा किया गया है लॉन्च। न्यूज़ में आप लोग देख रहे होंगे थोड़ा बहुत, पैलेस्टीन में एक्टिव जो हमास ग्रुप है उसने इसराइल पर अटैक किया हुआ है। एक सरप्राइज अटैक था, अचानक से बॉम्बिंग स्टार्ट हो गई और ये सब हो गया, तो उसी को रिटेलिएट करने के लिए इसराइल के द्वारा ये ऑपरेशन आयरन स्वॉर्ड को किया गया है लॉन्च। ठीक है, इसराइल डिफेंस फोर्सेस इन्होंने लॉन्च किया operation iron swords. Operation iron swords is Israel's retaliation for a surprise attack by Hamas. Hamas एक पैलेस्टीनियन इस्लामिक मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन है और इसराइल पर इसके द्वारा किया गया अटैक, जिसको रिटेलिएट करने के लिए लॉन्च किया है। ठीक है, अब यहाँ पर कुछ ऑपरेशन देख लेते हैं। ऑपरेशन करुणा 2023 2023 में इसी साल लॉन्च किया गया था। इंडिया ने लॉन्च किया था और क्यों किया था? म्यांमार जो है, साइक्लोन जब म्यांमार को अटैक, साइक्लोन ने म्यांमार को हिट किया था उस टाइम पर हेल्प करने के लिए भारत के द्वारा इसको लॉन्च किया गया था। फिर आता है ऑपरेशन कावेरी, इसी साल लॉन्च हुआ था ये भी। इंडियन गवर्नमेंट ने शुरू किया था इसको to rescue over three thousand Indian people जो सूडान में फंसे हुए थे उनको बाहर निकालने के लिए। ऑपरेशन दोस्त क्यों शुरू हुआ था? तो आपको याद होगा टर्की और सीरिया में अर्थक्वेक आया था, बहुत खतरनाक वाला, तो वहाँ पर हेल्प करने के लिए सर्च और रेस्क्यू ऑपरेशन के लिए भारत ने इसको लॉन्च किया था। दोस्त एक ऐसा वर्ड है जिसका मतलब होता है फ्रेंड, तो दोस्त, फ्रेंड को दोस्त भारतीय लैंग्वेज में भी बोलते हैं और तुर्की में भी बोला जाता है। ठीक है, तो इसीलिए फिर ये नाम रखा गया था। फिर ऑपरेशन गंगा 2022 का है। यूक्रेन में जब रशिया यूक्रेन वॉर स्टार्ट हो गया था तो यूक्रेन से भारतीयों को वापस इवैक्यूएट करने के लिए इस मिशन को लॉन्च किया गया था। फिर है ऑपरेशन देवी शक्ति, ये भी ये 2021 का है। और जब अफगानिस्तान में प्रॉब्लम क्रिएट हुई थी तो उस टाइम पर अफ़गानिस्तान से नेशनल्स को इवैक्यूएट करने के लिए इसको लॉन्च किया था हमारी इंडियन एयरफोर्स ने। और वंदे भारत 2020 में लॉन्च हुआ था कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के टाइम पर, जो फॉरेन कंट्रीज़ में इंडियंस फंसे हुए थे उनको वहाँ से देश में वापस लाने के लिए। अच्छा, देख रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है which city will host national archery championship in November. तो नवंबर 2023 में नेशनल आर्चरी चैंपियनशिप होने वाली है भारत में, और कौन सी सिटी इसको होस्ट करने वाली है? तो ऑप्शन ए अयोध्या इसमें करेक्ट है। 25 से 30 नवंबर के बीच इसको किया जाएगा और इनॉग्रेट करेंगे इसको chief minister Yogi Adityanath. Which series won best Asian TV serial in Busan film festival. तो हमने कुछ समय पहले एक क्वेश्चन देखा था बुसान फिल्म फेस्टिवल का कि इंडियन एक्ट्रेस एक उसमें नॉमिनेट हुई थी best actress, best lead actress के तौर पर। कौन थी वो? करिश्मा तन्ना। तो नॉमिनेट हुई थी लेकिन अब वो जीत भी गई हैं। ठीक है, पहली इंडियन थी जो उसमें नॉमिनेट हुई थी और अब पहली ही बन गई हैं जो जीती हैं। और जिस शो में उन्होंने काम किया था स्कूप, वो शो भी जीता है इसमें। ठीक है, तो दो अवार्ड्स मिले हैं स्कूप को बुसान फिल्म फेस्टिवल में। एक है बेस्ट एशियन टीवी सीरियल का और दूसरा बेस्ट एक्टर, बेस्ट एक्ट्रेस का मिला है करिश्मा तन्ना को। ये जो स्कूप है हंसल मेहता के द्वारा डायरेक्ट की गई है।
Basohli pashmina received the GI tag from which state? तो ये जो है मोर देन हंड्रेड ईयर्स पुरानी एक ट्रेडिशनल क्राफ्ट है, जम्मू कश्मीर के कठुआ डिस्ट्रिक्ट से ये बिलोंग करती है। ठीक है, तो जम्मू कश्मीर इसका आंसर होगा बसोहली पश्मीना। और इसके अलावा ना एक तो है बसोहली पश्मीना, दूसरा है उधमपुर का चर्न्ड मिल्क जिसका नाम है कलारी। इन दोनों ही प्रोडक्ट्स को जीआई टैग मिला है, दोनों जम्मू कश्मीर से बिलोंग करते हैं। और जीआई टैग क्यों दिया जाता है पता ही है, बहुत बार मैंने बताया है। एक स्पेसिफिक जोग्राफिकल ओरिजिन जिस वस्तु का या जिस प्रोडक्ट का होता है उसमें ऐसी कुछ अलग क्वालिटीज़ होती हैं, उसके ओरिजिन की वजह से वो सबसे अलग होती है, एक यूनिक वैरायटी होती है, उसको दिया जाता है एक पहचान प्रदान करने के लिए। Recently Khamti rice got GI tag, it belongs to which state? तो ये और एक, एक और प्रोडक्ट है जिसको मिला है अरुणाचल प्रदेश का। और अरुणाचल प्रदेश के भी तीन प्रोडक्ट्स हैं, एक नहीं है। एक है याक चुरपी, फिर है खामती राइस और तांगसा टेक्सटाइल। ये तीन प्रोडक्ट हैं अरुणाचल प्रदेश के जिनको जीआई टैग मिला है। जम्मू कश्मीर के दो हैं। ये जो याक चुरपी है ये प्रिपेयर किया जाता है मिल्क से, अरुणाचली याक जो होती है ना उसके मिल्क से प्रिपेयर किया जाता है, which is a unique yak breed found in West Kameng and Tawang districts of Arunachal Pradesh. तो ये याद रखने हैं, तीन प्रोडक्ट्स हैं अरुणाचल प्रदेश के। अब यहाँ पर कुछ कर लेते हैं रिविजन थोड़ा सा। अलीबाग वाइट अनियन महाराष्ट्र का है, तंदूर रेड ग्राम तेलंगाना, रक्त से कार्पो एप्रिकॉट लद्दाख, नुगरी नागरी दुबराज राइस छत्तीसगढ़, गमोसा हैंडीक्राफ्ट असम, कदांगी साड़ी तमिलनाडु, पलानी पंचामृतम तमिलनाडु, मर्चा राइस बिहार, मिथिला मखाना बिहार, खोला चिली गोवा, काजी नेमू असम, तिरूर बीटल लीफ केरला, डिंडीगुल लॉक्स तमिलनाडु, नरसिंह पेट्टई नागस्वरम तमिलनाडु। फिर अगर बात करें most number of GI tag कौन से स्टेट के हैं, तो तमिलनाडु के हैं। और फिलहाल 55 ऐसे जीआई टैग्स दिए गए हैं प्रोडक्ट्स को जो तमिलनाडु से बिलोंग करते हैं। Exercise Chakravak 2023 is being hosted at which place? तो ये जो एक्सरसाइज है इसको गोवा में किया जाएगा 11 अक्टूबर से 23 अक्टूबर के बीच में। और ये जो है ना हमारी एनुअल जॉइंट एक्सरसाइज है। 2015 में एक कंबाइंड कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई थी। इस कॉन्फ्रेंस में ही ये डिक्लेयर किया गया था कि एक इस तरह की एक्सरसाइज की जाएगी जिसका नाम है एक्सरसाइज चक्रवात, और ये कंबाइंड है, है ना, तो मतलब इंडियन आर्मी, इंडियन नेवी और इंडियन एयरफोर्स तीनों के द्वारा कंडक्ट की जाती है रोटेशन बेसिस पर। 2015 की कॉन्फ्रेंस में डिसाइड किया गया था और 2016 से इस एक्सरसाइज को किया जा रहा है। तो जैसे मैंने बताया कि रोटेशन बेसिस पर की जाती है, तो जो इसका लास्ट एडिशन हुआ था आगरा में कंडक्ट हुआ था, इंडियन एयरफोर्स ने किया था। अब एयरफोर्स के बाद अभी नंबर आया है इंडियन नेवी का। तो last time Indian air force के द्वारा किया गया था, इस बार नेवी के द्वारा किया जा रहा है। अब नेक्स्ट टाइम होगा तो आर्मी उसको कंडक्ट करेगी। ठीक है, तो लास्ट ईयर आगरा में हुआ था, इस बार गोवा में हो रहा है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं which is the first district to grant access to smart classes in schools. ये बना है बरेली, उत्तर प्रदेश का एक डिस्ट्रिक्ट है, पहला डिस्ट्रिक्ट है देश का to grant access to smart classrooms in all government schools.
अब लास्ट में क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, when is Indian Air Force Day celebrated every year? पाँच अक्टूबर, छः अक्टूबर, सात अक्टूबर या फिर आठ अक्टूबर को। आंसर बताइएगा इसका कमेंट बॉक्स में। और इसी के साथ ही वीडियो का होता है end. Thank you so much for watching. जय हिंद।